घर बैठे करें वशीकरण नाम से। नमस्कार मित्रों, स्वागत है Siddhtotke चैनल पर आप सबका एक बार फिर से। यदि आप भी अपने प्यार की समस्या में परेशान हैं, अपने शत्रुओं से परेशान हैं, अपने घर के रिलेशन में ही परेशान हैं, किसी के साथ भी आपका संबंध खराब हो गया, उसको ठीक करना चाहते हैं, तो आपको उसके नाम से ही उसका वशीकरण करने का, उसको अपने तरफ खींच के लाने का प्रयास करने के लिए उपाय दे रहे हैं। इस उपाय को करने पर संबंध तो मधुर होता ही है, साथ ही साथ उस व्यक्ति का आप पर विश्वास बढ़ता है और आपकी ताकत, आपका प्रभुत्व, आपका तेज जो होगा उसके सामने उस व्यक्ति को झुकना पड़ जाता है। तो ये प्रयोग बहुत ही अच्छे मन के साथ करना शुरू करें, प्रेम पूर्वक, प्रसन्नता पूर्वक करेंगे, अवश्य इसका लाभ आपको दिखाई पड़ेगा। अगर कुंडली में स्थितियां खराब हैं तो उस तरीके से देखा जाए तो लंबे समय तक प्रयोग करना पड़ सकता है। आप चाहें तो आप अपनी कुंडली दिखा करके यह जान सकते हैं कि कौन सा प्रयोग करना आपके लिए बेहतर होगा, कौन से प्रयोग से आपकी चीज़ें ठीक हो सकती हैं। साथ ये भी जान सकते हैं कि किन कारणों से आपके सामने ये समस्या खड़ी हुई है। तो इसको जान करके फिर अगर आप उपाय करते हैं तो ये ज़्यादा लाभान्वित करने वाली बात होती है। आइए बात करते हैं कि आपको उपाय क्या करना है। उससे पहले अगर आप नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लें, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दें। ऑल वाले बटन को दबाएंगे तो सभी तरह के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहेंगे और कोई भी सूचना आपसे छूटेगी नहीं। और जो लोग वशीकरण अनुष्ठान में भाग लेना चाहते हैं तो अभी प्रक्रिया चल रही है, जल्दी से जल्दी अपना नाम भेजिए। कुछ ही लोगों को और शामिल किया जा सकता है क्योंकि काफ़ी क्वेरीज आ चुकी हैं, काफ़ी लोगों ने नाम भेज दिया है, तो अब कुछ ही लोगों का नाम और है, तो आप जल्दी से जल्दी भेजिए। और उसके अनुसार अगर ज़रूरत पड़ती है तो संख्या बढ़ाने की, तो हम ज़रूर पिछली बार की तरह संख्या बढ़ाने का प्रयास करेंगे, लेकिन उससे पहले ये तो आप लोगों को करना है। तो जल्दी से जल्दी आप अपना नाम भेजें, शुल्क जमा करें और रजिस्ट्रेशन करा के भागीदारी लें। किसी को बेहतर बनाना है, किसी को अपनाना है, किसी को पास लाना है, किसी से रिश्ता अच्छा करना है, किसी भी तरह की ये सफलता पानी है जिससे जीवन सुधर जाए, तो ज़रूर हिस्सा लेना ही चाहिए। आइए उपाय की तरफ चलते हैं और बात करते हैं कैसे कैसे इसे करना है। उपाय करने के लिए आप एक छोटा शीशी शहद ले लीजिएगा, कोई भी शहद चलेगा, पूजा अनुष्ठान के नाम पर शहद आता है, आप वही ले लीजिए। उस व्यक्ति का नाम आपको चाहिए तो नाम आपको पता ही होगा क्योंकि उस व्यक्ति से आपका संबंध रहा है। किसी भी अजनबी, किसी का भी यूं ही नाम जान करके आपने अगर उपाय किया तो उसका कोई लाभ नहीं मिलता है। लाभ तब मिलता है जब आपका उस व्यक्ति के साथ कोई संबंध बना हो, ठीक है, किसी भी तरीके से आप एक दूसरे को जानते हो।
अन्य लोगों के लिए भी है, ऐसा नहीं है कि क्या उपाय अजनबियों के लिए नहीं है, बिल्कुल है, अजनबियों के लिए भी है। सभा मोहन होता है तो वो तो अजनबियों के लिए है, सर्वजन वशीकरण उपाय किए जाते हैं अजनबियों के लिए भी है, बिल्कुल है, किया जाता है, सब कुछ है। लेकिन वहाँ पर आप अपनी बात कह करके चले जाते हैं, उस बात का प्रभाव उस समय पड़ता है, लंबे समय तक उन पर वो बात असर डाल भी सकती है, नहीं भी डाल सकती, बहुत सारी बातें होंगी, लेकिन वो सीधे आपसे रिश्ते में नहीं आते हैं। यहाँ आपको एक मजबूत रिश्ता बनाना है, आप चाहते हैं कि आजीवन चीज़ें ठीक रहें, तो आपको उस हिसाब से सोचना है। शहद की शीशी आपको लेनी छोटी, भोजपत्र ले लें या सफ़ेद सादा कागज़ लीजिएगा, उसमें कोई लाइन वाइन खींची ना रहे, पहले से कुछ लिखा ना रहे, सादा कागज़ ले करके पूरब की तरफ आपको मुंह करके बैठना है, उस व्यक्ति का नाम लिखना है। यह काम आप सूर्योदय के बाद जल्दी से जल्दी करें तो अच्छा रहेगा। उस व्यक्ति का नाम लिख लीजिए। कोई भी अनुष्ठान करने बैठते हैं तो धूप दीप आदि ज़रूर वहाँ पर जलाएं, पुष्प वगैरह ज़रूर वहाँ पर रखे रहें। भगवान को ज़रूर आप निवेदित करें, भगवान की प्रार्थना पूजा करने के उपरांत ही आपको कोई उपाय करना चाहिए। तो अनुष्ठान करते समय आपको अपने भगवान को याद ज़रूर रखना है, अपने गुरु को ज़रूर याद करना है, उनसे आज्ञा मांगते हुए उपाय को करना है। फिर वो उपाय आपका, वो अनुष्ठान आपका पूर्ण भी होता है, सफल भी होता है, अवश्य ही होता है। तो इस तरीके से आपको अनुष्ठान करना है। आपको आगे क्या प्रक्रिया करनी, नाम लिख लिया आपने, नाम लिखने के बाद इसे फोल्ड कर लीजिए, फोल्ड करके लाल धागे से इसको बांध लीजिए, बांध करके आप इसे शहद में डुबा दीजिए। शहद में डुबाने के साथ आप जो है तीन बार उस व्यक्ति का नाम लें जिसके लिए आप चाहते हैं उपाय करना, और फिर उसको इसी में फूंकिए। नाम लिया फूंका, नाम लिया फूंका, नाम लिया फूंका, और फिर शहद की शीशी को बंद करके किसी जगह पर छुपा कर रखें। छुपा करके रखने में यदि आपके पास लाल कपड़ा है तो लाल कपड़े में बांध के रखिए, ये जो है और ज़्यादा इसको प्रभावशाली बना देता है। दिशा कौन सी होगी रखने की, तो वह भी उत्तर की दिशा या पूरब की दिशा में ही किसी जगह पर आपको रखने का स्थान बनाना है। इसके बाद प्रतिदिन आपको उसमें थोड़ा सा कपूर डालना है, एक गेहूं के दाने के बराबर या उससे थोड़ा सा बड़ा तोड़ करके ओरिजिनल जो कपूर आता है जिसको भीमसेनी कपूर कहते हैं, ये कपूर आपको उसमें प्रतिदिन डालना है। डालते समय कपूर को हाथ में पकड़ेंगे, चुटकी में दाहिने हाथ की, राइट हैंड की चुटकी में पकड़ के उस व्यक्ति का नाम लेंगे तीन बार, जैसे अभी इसके पहले किया था, नाम लिया फूका, नाम लिया फूका, नाम लिया फूका, तीन बार। और इसके बाद शहद की शीशी खोलें और इस कपूर को उसके अंदर डालें और बंद कर दें और फिर इसे लाल कपड़े में बांध कर रख दें।
वैसे तो सात आठ दिन के अंदर ही आपको जो आपका अभीष्ट फल है वो प्राप्त हो जाना चाहिए, लेकिन जैसा कि हमने कहा कि स्थितियाँ विपरीत हुई और भी बहुत सारे कारण बनते हैं, अगर ऐसा कुछ है तो उसके कारण लेट लतीफ़ हो सकता है थोड़ा। तो या तो आप कुंडली दिखा के इस बात की जानकारी ले लें और कैसे बाकी चीज़ों को ठीक करना वो उपाय कर लें, या फिर उपाय को लगातार ये करते रहिए जब तक कि आपकी इच्छा पूरी नहीं हो जाती तब तक आप इस काम को पूरा करने का प्रयास करते रहिए। अंततः आपको सफलता अवश्य ही मिलेगी। इसके साथ ही आप अन्य उपायों को भी ज़रूर करते रहिएगा, उपाय बंद नहीं करने। जो उपाय आप चलाएं जितने दिन का बोला गया उतने दिन उस उपाय को करें। हाँ, बहुत सारे उपाय इकट्ठा मत कर लीजिएगा कि आप खुद ही भूल जाएं कि क्या उपाय करूं, क्या ना करूं, कैसे करूं, कैसे ना करूं, ये स्थिति मत बनाइएगा। तो बस मैं उम्मीद करूंगा आपको उपाय पूरा समझ आ गया, अनुष्ठान कैसे करना वो आप समझ गए होंगे। नियमों का पालन कीजिएगा, सच्चे मन पूरी श्रद्धा के साथ उपाय कीजिएगा, लाभ अवश्य होगा। दान की अपनी एक आदत बना लीजिए, कोई भी उपाय अनुष्ठान करते हैं तो उसके बाद में दान अवश्य ही करें। दान जब आप करेंगे तो उपाय के साथ आपका समर्पण उसमें जुड़ जाता है और वो समर्पण आपको ज़रूर लाभ देता है। एक अन्य वीडियो जाएगा आपके लिए जिसमें पूरा नियम हम आपको बताएंगे। नियम जितना बताएंगे उसके बाद भी जो बचता है आप उसको सवाल पूछ सकते हैं, पार्ट टू बना देंगे, उसमें भी आप सुन लीजिएगा। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, खुश रहिए।